हेलो एवरीवन, लास्ट ईयर हमने ऑनलाइन कुछ Rain lily के बल्ब्स ख़रीदा हुआ था। बल्ब हमारे पास कई तरह के आए हुए थे। कुछ बल्ब काफ़ी हेल्दी थे और बड़े साइज के थे, जिनके अंदर काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग हुई और काफ़ी अच्छे फूल खिले थे। कुछ बल्ब छोटे भी थे, जिनके अंदर लास्ट ईयर फ्लावरिंग नहीं हो पाई, केवल ग्रोथ ही हो पाई थी। तो सीज़न एंड होने के साथ हमने बल्ब को निकाला था मिट्टी से और इसे कार्डबोर्ड के डिब्बे में स्टोर कर दिया था। अभी फ़िलहाल हमारे यहाँ पर मानसून सीज़न चल रहा है और जिस बॉक्स के अंदर हमने अपने बल्ब रखे थे ना, मॉइस्चर मिलने के कारण हमारे बल्ब उसके अंदर ही ग्रो होना स्टार्ट हो गए हैं। इन्हें Zephryanthes lily, Fairy lily और जेफ्राई लिली के नाम से भी जाना जाता है। Rain lily के बल्ब हम आसानी से ग्रो कर सकते हैं, हालांकि इनके सीड भी ग्रो किए जाते हैं, लेकिन इन्हें बल्ब से ग्रो करना सीड के मुकाबले बेहद आसान होता है। इन्हें सीड से कैसे ग्रो करना है किसी और वीडियो में बात करेंगे। फिलहाल इस वीडियो में Rain lily के प्लांट हम बल्ब से ग्रो करना सीखेंगे। सो हे दोस्त, मेरा नाम है सौरभ और इस वीडियो में आपका स्वागत है। Rain lily perennial plant होते हैं, इन्हें एक बार लगाने से पौधे सालों साल चलते हैं। Rain lily के बल्ब लगाने के लिए हमें वेल ड्रेन मिट्टी की ज़रूरत होगी, जिसमें पानी जमा ना हो लेकिन हल्का मॉइस्चर बना रहे। इस तरह की मिट्टी के लिए आप दोमट मिट्टी, जिन्हें कि लोमी सोइल के नाम से जानते हैं, इनका इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आपके पास अगर सैंडी सॉइल हो, बलुई मिट्टी हो, तो इनका भी इस्तेमाल किया जा सकता है। फ़िलहाल मैंने अपने पुराने गमलों की मिट्टी ली है, जिसके अंदर पहले से वर्मी कंपोस्ट, पत्तों की खाद और थोड़ा सा Coco peat पहले से मिक्स है। Rain lily के जो बल्ब्स होते हैं, इनकी रूट्स ज़्यादा गहराई में नहीं बढ़ती हैं, बल्कि साइडों में ज़्यादा फैलती हैं। तो इनके लिए गमलों का चुनाव करते समय ध्यान रखें कि कम गहराई वाले और अधिक चौड़ाई वाले गमलों का इस्तेमाल करना चाहिए। फ़िलहाल मैं अभी एक 8 इंच के मिट्टी के गमले का इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप 5 इंच गहराई वाले गमलों से Rain lily के बल्ब लगाने की शुरुआत कर सकते हैं। गमले में मिट्टी भरने के बाद बल्ब को 1 इंच की गहराई में लगाना है और बल्ब से बल्ब की दूरी कम से कम 2 से 2.5 इंच होनी चाहिए। हमारे पास अधिकतर बल्ब अभी काफ़ी छोटे हैं और जगह की कमी होने के कारण हम अपने सारे बल्ब इसी गमले में लगा रहे हैं। लेकिन अगर आपके पास जगह मौजूद हो तो आप हर एक बल्ब को प्रॉपर स्पेस दीजिए ग्रो होने के लिए। इनके अंदर भी कई रंग के फूल आते हैं, जिसमें येलो, पिंक, रेड और वाइट रंग के फूल काफ़ी कॉमन होते हैं और काफ़ी आसानी से मिल जाते हैं। इनके प्लांट आप अपने लोकल नर्सरी में या फिर इनके बल्ब आप ऑनलाइन ख़रीद सकते हैं। बरसात के मौसम में कई जगहों पर Rain lily के जो प्लांट होते हैं, रोड के किनारे, पार्क में या फिर खेतों में अपने आप ही निकल आते हैं, तो वहाँ से भी आप इनके प्लांट फ्री में कलेक्ट कर सकते हैं। ऑनलाइन इनके बल्ब दस रुपये से स्टार्ट होते हैं और वैरायटी के अनुसार प्राइस वेरी करता है। जब भी आप इनके बल्ब ऑनलाइन आप परचेज़ करें या फिर लोकल में परचेज़ करने वाले हो, ध्यान रखना है कि जितना बड़ा बल्ब हो सके उतना बड़े साइज़ का बल्ब लेना है और अच्छे क्वालिटी का बल्ब लेना है। अब जो बड़े साइज़ के बल्ब होते हैं ना, इनसे क्या फ़ायदा होता है मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा।
फिलहाल इसी तरह से आपको अपने सारे Bulb लगा लेने हैं और इन्हें मिट्टी में अच्छे से दबा देना है। ध्यान रखना है कि जहाँ से पत्ता निकलता है Bulb में, उस एरिया को बस आपको मिट्टी के ऊपर रखना है, बाकी सारा हिस्सा आपको मिट्टी में दबा देना है। Rain lily के Bulb हम फरवरी के महीने से लेकर अगस्त के महीने तक लगा सकते हैं। हालांकि इनके Bulb हम सर्दियों में भी लगा सकते हैं, लेकिन सर्दियों में इनके अंदर फूल नहीं खिलता है, इसलिए सर्दियों में इन्हें लगाने का कोई फ़ायदा नहीं बनता है। Bulb लगाने के बाद हमें इसके अंदर अच्छे से पानी देना है और अपने गमले को हमें फुल सनलाइट में रखना है। यहाँ पर आप अपने गमले को कुछ दिनों के लिए शेड के अंदर भी रख सकते हैं, लेकिन अगर आप इन्हें फुल सनलाइट में रखते हैं तो Bulb काफ़ी जल्दी अपनी ग्रोथ स्टार्ट करते हैं और फ्लावर भी प्लांट में जल्दी खिलता है। एक हफ्ते पहले हमने इस गमले में Rain lily के कुछ Bulb लगाए थे। Bulb लगाने के बाद गमले में हमने अच्छे से पानी दिया था और उसके बाद हमने अपने गमले को डायरेक्ट सनलाइट में रखा है। अभी तक हमारा गमला फुल सनलाइट में रखा हुआ है और जो हमारे Rain lily के Bulb उस टाइम पर थोड़े मुरझाए हुए लग रहे थे, अब हमारे Rain lily के जो पत्ते हैं ना, अब ये स्ट्रेट होना स्टार्ट हो गए हैं और इनके अंदर अभी ग्रोथ होना भी स्टार्ट हो चुका है। आप साइडों से देखें तो Bulb के साइडों से नई नई रूट्स वाइट कलर की आपको दिख जाएंगी और हमारे Rain lily के Bulb पहले से काफ़ी बेटर लग रहे हैं। तो ये एक छोटा सा अपडेट है सात दिनों का। होपफुली इनके अंदर फ्लावर भी काफ़ी जल्दी खिलेगा। अभी आपको फ़िलहाल कुछ नहीं करना है, बस आपको मिट्टी में हल्की सी मॉइस्चर बना के रखनी है और अपने प्लांट को फुल सनलाइट में रखना है। अगर गमला बारिश में रखा हुआ है फिर भी कोई दिक्कत नहीं है, बस ध्यान रखना है कि गमले में बारिश के बाद पानी खड़ा नहीं रहना चाहिए, सारा पानी ड्रेन आउट हो जाना चाहिए, केवल मिट्टी में हल्की सी मॉइस्चर बनी रहनी चाहिए। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। एक बात और है, शुरू में अगर आपने मिट्टी बनाते समय इसके अंदर किसी प्रकार का खाद नहीं डाला था तो जब आपके Rain lily के Bulb लगाने के बाद इनके अंदर जब ग्रोथ स्टार्ट हो जाए उसके बाद आप इसके अंदर खाद मिला सकते हैं। गोबर की खाद, पत्तों की खाद या फिर वर्मी कंपोस्ट आप इसके अंदर देना शुरू कर सकते हैं। ग्रोइंग पीरियड की बात करें तो हर महीने एक बार आप इनके अंदर खाद दे सकते हैं। Bulb लगाए आज करीबन ग्यारह दिन हो चुका है और हमारे प्लांट में ऑलरेडी एक फूल खिल चुका है। एक्चुअली दूसरा फूल है, एक फूल पहले भी खिल चुका था। तो देखिए काफ़ी प्यारा पिंक कलर का हमारे Rain lily के Bulb में फ्लावर खिला हुआ है। इस गमले में हमने कई मिक्स कलर के फ्लावर Bulb लगा रखे हैं, जिसमें से पिंक कलर का हमारा जो फूल है ये खिल चुका है। इसके अंदर अभी भी येलो और वाइट कलर के फूल खिलने बाकी हैं।
शुरू में मैंने आपको बताया था कि आपको हमेशा बड़े साइज़ के बल्ब लेने चाहिए। इसका रीज़न यही होता है कि जो बड़े साइज़ के बल्ब होते हैं ना, इसके अंदर फ्लावरिंग जल्दी हो जाती है एज़ कंपेयर टू छोटे बल्ब्स। अब छोटे बल्ब में क्या होता है कि जो छोटे बल्ब होते हैं इनका साइज़ छोटा होता है, तो सबसे पहले ये ग्रो करते हैं और ग्रो करने के बाद ये मैच्योर होते हैं और मैच्योर होने के बाद इनके अंदर फ्लावर खिलता है। तो इतना सब होने में जो छोटे बल्ब होते हैं ये काफ़ी टाइम ले लेते हैं और कई बार तो इतने छोटे होते हैं कि ये पूरा एक साल ले लेते हैं और दूसरा साल जाकर इनके अंदर फूल खिलता है। तो इसलिए आपको कहा जाता है कि जब भी आप फ्लावरिंग प्लांट जो बल्ब से ग्रो किए जाते हैं ये परचेज़ करने वाले हो तो हमेशा आप बड़े साइज़ के बल्ब खरीदें और अच्छे क्वालिटी के बल्ब खरीदें। Rain lily के अंदर लेट स्प्रिंग से लेकर अर्ली विंटर तक अच्छी खासी फ्लावरिंग होती है और काफ़ी बढ़िया फूल खिलते हैं। तो यहाँ से आप एक चीज़ और नोटिस कर सकते हैं कि अगर आपको सीज़न के अंदर ही केवल इनसे फूल चाहिए तो आप बरसात के मौसम में बड़े साइज़ के और अच्छे क्वालिटी के बल्ब लाइए, इन्हें लगाइए और हफ्ते भर के अंदर इनसे आपको फ्लावर मिल जाएंगे। फिर उसके बाद आप अपने बल्ब निकाल सकते हैं और इन्हें स्टोर करके रख सकते हैं। तो अगर आपको इन्हें केवल सीज़न में लगाना है तो बरसात के मौसम में इन्हें लगाइए और अगर आप इन्हें सालों भर रखना चाहते हैं then आप फरवरी से लेकर अगस्त के महीने के बीच इन्हें लगा सकते हैं। सर्दियों में भी इनके बल्ब लगाए जा सकते हैं, लेकिन आमतौर पे सर्दियों के महीने में जो Rain lily के प्लांट होते हैं इनके केवल बल्ब ही बच पाते हैं। सर्दियों के कारण इनके पत्ते जो होते हैं ये सूख जाते हैं। तो गर्मियों के दिनों में ही अगर आप इनके बल्ब लगाते हैं तो बेहतर होगा। अगर लोकेशन की बात करें तो गर्मियों के दिनों में आप अपने प्लांट को फुल सनलाइट में रखें और अगर गर्मी काफ़ी तेज़ पड़ रही है तो दोपहर के टाइम आप अपने प्लांट को शेड के अंदर भी ला सकते हैं। सर्दियों के दिनों में आप अपने Rain lily के प्लांट को इंडोर शिफ्ट कर सकते हैं। अगर सर्दी ज़्यादा पड़ती है तो इनके प्लांट के जो पत्ते हैं ये सूख सकते हैं, तो ये काफ़ी नॉर्मल होता है, तो आपको सर्दियों में घबराना नहीं है। फरवरी का महीना आते आते फिर से आपके प्लांट में नए लीव्स आ जाएंगे, तो इस बात का ध्यान रखना है। पानी की बात करें तो आपको गर्मियों में अपने प्लांट में डेली वाटरिंग करना है। अगर बारिश नहीं हो रही है तो इस बात का भी ध्यान रखना है कि गमले की मिट्टी में हल्का मॉइस्चर बना रहना चाहिए। गमले में आपको ओवर वाटरिंग भी नहीं करना है, बस मिट्टी में हल्का सा मॉइस्चर बना के रखें ताकि आपका प्लांट हरा भरा बना रहे। अगर बात करें फर्टिलाइज़र की तो इनके अंदर फर्टिलाइज़र आपको केवल ग्रोइंग पीरियड में देना है, यानी केवल गर्मियों के समय में देना है जब इनके अंदर फूल खिल रहा होता है, प्लांट में ग्रोथ हो रही होती है। आप इनके अंदर पत्तों की खाद, वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद दे सकते हैं। महीने में एक बार आप इनके अंदर खाद दें, वही इनफ रहेगा इनके अंदर। आप चाहें तो आप इनके अंदर nineteen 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 N P K दे सकते हैं। आप चाहें तो एन पी के का इनके अंदर स्प्रे भी कर सकते हैं। इतना फर्टिलाइज़र Rain lily के प्लांट के लिए इनफ रहेगा और आपका प्लांट भी काफ़ी अच्छे से ग्रोथ करता रहेगा। सर्दियों में प्लांट मोस्टली डोरमेसी में रहता है और इसके अंदर ज़्यादा ग्रोथ नहीं होती है, इसलिए सर्दियों में इसके अंदर खाद देने का भी कोई फ़ायदा नहीं होता है।
तो इन बातों का ध्यान रखें। और एक बात और है, अगर आप Rain lily के प्लांट लगा रहे हैं ना, तो ध्यान रखें कि बरसात के मौसम में इनके अंदर बटरफ्लाई के लार्वा हो गए, कैटरपिलर हो गए, कई तरह के यहाँ पे कीड़े इसके अंदर लग जाते हैं। तो Neem Oil का स्प्रे करके आप इन सभी से बच सकते हैं। बाकी Rain lily का प्लांट काफ़ी ईजी टू केयर प्लांट होता है और काफ़ी हार्डी प्लांट होता है, जल्दी प्लांट ख़राब नहीं होता है। तो अगर आप बिगिनर हैं और प्लांट ढूंढ रहे हैं बरसात सीजन में लगाने के लिए, तो Rain lily के प्लांट आप आसानी से ग्रो कर सकते हैं। Rain lily के प्लांट में जो फूल होते हैं ना, इनके खिलने के बाद तुरंत इसके अंदर सीड पॉड बनता है और उसके अंदर सीड बनने लगते हैं। कुछ टाइम बाद सीड पक जाते हैं और मैच्योर होकर उसमें अपने आप ही बर्स्ट होकर निकल आते हैं। तो अगर आप इनके सीड कलेक्ट करना चाहते हैं तो सीड पॉट रख सकते हैं। अगर आपको सीड नहीं चाहिए तो फ्लावर खिलने के बाद तुरंत आप उस डाली को प्रून कर दीजिए, तोड़ दीजिए, फिर से आपके प्लांट में से नए फ्लावर निकल आएंगे। तो इन छोटी-छोटी बातों को ध्यान में रखते हुए आप अपने घर पर आसानी से Rain lily के प्लांट Bulb से ग्रो कर सकते हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। चैनल पर नए हो आपको पता है क्या करना है। वीडियो ख़त्म, अब जाओ।